नबे साल की बुज़र्ग शहजादी बेगम ने लगाई एडियम से अपना घर वापस दिलानी की गोहार यूपी के रामपूर में वर्तमान सांसद आजम खाने वक्फ मंद्री रहते किया था यतीमों की जगा पर नजायस कबजा एडियम ने जाज बठाते हुए अलप संख् कल्यान अधिकारी से चार दिन में मामली की रिपोर्ड तलब की है आज यतीम खाना वस्ती की रहने वाली 90 साल की बुज़र्ग महीला शहजादी बेगम सहीद कई लोगों ने कॉंग्रेस अलप संख्यक विवाग के परदेश उपाध्यक्ष फैजल खान लाला के माजनम से एडियम को संबोधित ग्यापन एडियम जेपी गुपता को सोपा देखें वफ यतीम खाना संक्या 157 सराइगेट रामपूर इस पर जब आजम खान अपनी सरकार में वफ मंत्री थे तो उन्हों ने गहर खानूनी तरीके से यतीमों को वहाँ से निकाला था और उनकी जगा पर अवैद कब्जा कर लिया था वहाँ पे आजम खान अपना नीजी स्कूल बना रहे हैं ये जगा नवाब रजाली खाने यतीमों को रहने के लिए वफ की थी इनके पास वफ किराइदारी की रतीदे भी हैं साथ में वहाँ का अवंटन पेपर भी है बावजूद इसके इनका अवंटन रातो रात निरस् इस परिवार हैं जो दर दर की ठोकरे खा रहा हैं आज भी तमाम अदिगारियों के चक्कर लगा रहे हैं अपनी जगा वापस दिलाने के लिए गोहार लगा रहे हैं आज हम इसी करम में एक 90 साल की बज़र्ग महिला को लेकर और इनके परिवार के अन्य सदस्थों को लेकर एडियम सहाब रामपूर से मिले हैं और हमने इनका एक प्रात्ना पत्र उनको सौपा है जिस पर उन्होंने जाच बिटा है और चार दिन के अंदर जाच रिपोर्ट तलब की है तो मुझे लगता है कि इन लोगों को इनसास मिलना चाहिए आजम खान से वो कबदा निकलना और गरीबों को जगा वापत मिलना चाहिए यह है आप से मिलने क्या मामला है और वफ का मामला है कि वफ के संपत्र जो की चोटे-चोटे लोगों को एलाट थी तो उनके अस्तान पर ग्रामपर पब्लिक स्कूल को एलाट कर दी गई है तो कुसी क्यों सिकाय लिकर कि आया थ कि इनको एलाट मेंट दी आगे तो लोग किराएदारी में पुराने समय से उतर रहे हैं तो वह कौन सी परिस्थितियां की इनकी जान कराकर कि कारवारी करने के लिए लोगोंने अप्लिकेशन दिया हुआ है और उसी पर इन लोगों को शुंपे देगा